किस्मत करवाती है कठपुतली का खेल जनाब, वरना जिंदगी के रंगमंच पर कोई भी कलाकार कमजोर नहीं होता। मिट्टी के दीपक सा है ये जीवन, तेल खत्म खेल खत्म। राधे राधे। sharmaji ki kahani चैनल पर आप सबका हार्दिक हार्दिक स्वागत, अभिनंदन। व्यक्ति एक दूसरे को समझ नहीं पाते हैं। वो सोचता है वो मेरी भावनाओं का कदर नहीं करता, अगला सोचता है ये नहीं करता। लेकिन हमारा जीवन कैसा है, मैं आपको एक कहानी के माध्यम से बताती हूँ कि आदमी को पता नहीं है। मैं एक चित्र दिखा रही हूँ आपको जिसके अंदर नीचे सांप है और महिला को पता नहीं है कि आदमी भी किसी पत्थर से दबा हुआ है। महिला सोचती है मैं गिरने वाली हूँ और मैं नहीं चढ़ सकती क्योंकि सांप मुझे काट रहा है। आदमी अधिक ताकत का उपयोग करके मुझे ऊपर क्यों नहीं खींचता। और उधर आदमी सोचता है कि मैं बहुत दर्द में हूँ, फिर भी मैं आपको उतना ही खींच रहा हूँ जितना मैं खींच सकता हूँ। आप खुद कोशिश क्यों नहीं करती और कठिन चढ़ाई को पार कर लेती। आदमी को ये नहीं पता कि औरत को सांप काट रहा है। दोनों ही पीड़ित हैं, लेकिन दोनों ही एक दूसरे का दर्द दबाव नहीं जानते। आप उस दबाव को देख नहीं सकते जो सामने वाला झेल रहा है। ठीक उसी तरह सामने वाला भी उस दर्द को नहीं देख सकता जिसमें आप हैं। यह जीवन है, भले ही यह काम, परिवार, भावनाओं, दोस्तों के साथ हो। आपको एक दूसरे को समझने की कोशिश करनी चाहिए। सबकी अलग-अलग भावनाएं होती हैं। एक दूसरे के बारे में सोचना और बेहतर तालमेल बिठाना ही ज़िंदगी है। अगर हम ऐसा करते हैं तो हमारा जीवन बहुत ही खुशी-खुशी बीत जाता है। हर कोई अपने जीवन में अपनी लड़ाई लड़ रहा है और सबके अपने-अपने दुख हैं। इसलिए कम से कम जब हम अपनों से मिलते हैं तब एक दूसरे पर प्रत्यारोपण न करें, बल्कि एक दूसरे को प्यार और स्नेह के साथ रहने की खुशी का एहसास दें।
जीवन की इस यात्रा को लड़ने की बजाय प्यार और भरोसे पर आसानी से पार किया जा सकता है। तो कैसी लगी ये कहानी? तो ये जो चित्र है आप ध्यान से देखें और इसके अर्थ को समझें, फिर आपको अपना जीवन भी सार्थक दिखाई देगा। तो कहानी अगर पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर करें, कमेंट करें और बेल आइकन के बटन को दबाएं ताकि ऐसी ही मोटिवेशनल स्टोरी का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।